नमस्कार, मैं doctor Anil Sharma, professor and head department of cardiology, Bombay hospital, Mumbai. और आज हम लोग बात कर रहे हैं हार्ट डिजीज़। हार्ट में कई तरह की डिजीज़ होती हैं, लेकिन जिस प्रमुख डिजीज़ के बारे में आज बात कर रहे हैं वो है हृदय धमनी रोग यानी कोरोनरी आर्टरी डिजीज़। यानी हार्ट को ब्लड सप्लाई करने वाली आर्टरीज या धमनी में चर्बी के कारण होने वाली रुकावट। अगर वो रुकावट टाइट होती है यानी 80-90% ब्लॉक होता है तो वो एंजाइना होता है, जिसे हम भारीपन या सांस की तकलीफ भी हो सकती है। लेकिन अगर सडनली कोई 100% ब्लॉक हो जाए तो उसे फिर हम बोलते हैं हार्ट अटैक, यानी सीवियर वो लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज़ हो सकती है। मैं उसका इलाज करता हूँ, दवाइयाँ देता हूँ, एंजियोप्लास्टी करता हूँ, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इन बीमारियों को होने से रोकना। यानी मैं इंटरनेशनल कार्डियोलॉजिस्ट हूँ, लेकिन बात कर रहा हूँ प्रिवेंशन की, क्योंकि भारत जैसे देश के अंदर प्रिवेंशन बहुत इंपॉर्टेंट है। कैसे रोकें इस बीमारी को? सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि हम अपनी लाइफस्टाइल चेंज करें, दिमाग को ठंडा रखें, गुस्सा, टेंशन, तंबाकू, स्मोकिंग, शराब कम नहीं करना है, बंद करना है। उसके बाद आता है लंग्स, यानी हम प्राणायाम करें, ब्रीदिंग एक्सरसाइज करें प्रतिदिन कम से कम 30 मिनट। फिर आता है पेट, यानी हम नरम नरम खाएं। क्या नरम खाएं? सब्जी, सलाद, फल, अंकुरित चना, दालें, ये खूब खाएं। नॉनवेज भी अंडा सफ़ेद, चिकन या फिश खा सकते हैं, लेकिन तला हुआ, मीठा, बहुत ज़्यादा नमक वाला, मिर्च मसाले सावन, सामान से अवॉइड करें। और जो जंक फूड है वो खाना अवॉइड करें, फास्ट फूड नहीं खाएं, मटन अवॉइड करें, रेड मीट अवॉइड करें। उसके बाद सबसे नीचे आते हैं जिसको हम 11 नंबर की बस कहते हैं, यानी हमारे पैरों का इस्तेमाल। आप चाहे तो वॉकिंग कर सकते हैं, रनिंग कर सकते हैं, जॉगिंग कर सकते हैं, किसी भी तरह से ये हमको चार चीज़ रखनी है। इसको ठंडा रखना है, इसको नरम रखना है, इसको गर्म रखना है और इसको प्राणायाम करके लंग्स से प्योर ऑक्सीजन लेनी है। अगर ये सब करने के बावजूद भी आपको हार्ट की ब्लॉक की बीमारी हो जाए, Diabetes, ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल या मोटापा है, अपने नज़दीकी डॉक्टर के पास जाइए, उनकी सलाह से दवाइयाँ लीजिए। अगर फिर भी काबू में नहीं आए तो मैं तो बैठा ही हूँ एंजियोप्लास्टी करने के लिए। तो क्या करना है? Dr Anil Sharma Bombay hospital से दूर रहना है। भगवान आपको खुश रखे। जय हिंद।